दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि isolated margin mode क्या है और जो cross margin mode है ये क्या है और इन दोनों में क्या फर्क है तो ये सारी जानकारी हम इस वीडियो में जानने वाले हैं तो दोस्तों margin के बारे में आप सभी जानते ही होंगे margin का मतलब ये होता है कि जितना भी आपका equity है उस equity से जो margin बनता है कि मतलब जितने में आपका जो balance है जैसे 100% या 200% तो margin थोड़ा बढ़की रहता है जैसे कि आपका 2$ आपने लगाया है तो उसका margin 300 के करीब या 400 के करीब उस हिसाब से आपका margin बनता है तो उस margin के हिसाब से आपका जो profit और loss होता है वो जुड़ता है लेकिन यह जो isolated margin mode है और cross margin mode है Binance में जैसे कि आप Binance की future में अगर आप trade करने जा रहे हैं futures में तो जब आप वहाँ पे trade select करेंगे कोई भी pair में किसी भी pair में अगर आप माल यार हो उसमें अगर आप trade करने जा रहे हैं तो आपको कौन सा margin mode select करना होगा या कौन सा आप select करना चाहते हैं यह उसमें option देता है और तो आपको कौन सा select करना चाहिए यह आप decide कर सकते हैं लेकिन जब आपको पता होगा कि इन दोनों में फर्क क्या है तब ही आप इस के बारे में जानने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बिल आइकॉन को भी प्रेस कर देना और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा टेलिग्राम चैनल मिल जाएगा उसे भी आपको जॉइन कर लेना है तो यह आपके उपर डिपेंट करता है आप करना चाहते हैं या नहीं तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम क्रॉस मार्जिन के बारे में जानेंगे उसके बाद यहाँ पे आईसो लेटेड मार्जिन के बारे में हम जानेंगे तो क्रॉस मार्जिन मोड में क्या होता है सबसे पहले हम इसके बारे में जानेंगे तो दोस्तों क्रॉस मार्जिन में यह होता है कि जैसे कि for example माल लीजिए आपके पास 10 डॉलर है अब आपके पास 10 डॉलर है और आपने जो ट्रेड ओपिन किया है वो 5 डॉलर का ओपिन किया है तो cross margin में ये होगा कि जब आपका 5 डॉलर माइनस में चला जाएगा जो ट्रेड आपने ओपिन किया है वो ट्रेड जैसे ही 5 डॉलर माइनस में जाएगा तुरंत ही आपका जो 5 डॉलर वहाँ पे safe है जो आपके wallet में है futures market के wallet में जो आपका 5 डॉलर है वो भी आपका open trade में automatically जुड जाएगा मतलब कि आपकी equity जो है liquidation जो है वो आपकी बढ़ जाएगी और वो भी आपका उसमें जुड जाएगा तो इससे क्या होगा आपका जो total money है मतलब कि आपके पास total 10 ही डॉलर थे लेकिन आपने जो trade open किया था वो सिर्फ 5 डॉलर पे open किया था लेकिन risk जो है वो आपके total money जितना money आपके wallet में है उन सभी पर रहेगा मतलब कि 5 डॉलर माइनस में जाने के बाद आपका जो 5 डॉलर futures trade में है futures wallet में है वो भी आपका माइनस में चला जाएगा मतलब कि जैसे कि for example माल लीजिये अब आपने जो trade open किया है वो 5 डॉलर माइनस में गया तो उसके बाद क्या होगा अगर माल लीजिये 5 डॉलर माइनस में गया और माल लीजिये ऐसा हुआ कि 5 डॉलर से जादा 10 डॉलर माइनस में चला गया तो आपका जो 5 डॉलर का जो आपने trade open किया था वो तो आपका चला ही जाएगा और बागी जो 5 डॉलर आपका safe था वो भी आपका चला जाएगा तो ये होता है cross margin में लेकिन इसका उल्टा ही होता है isolated margin में तो isolated margin mode में ये होता है तो इसमें ये होता है कि जैसे आपने 5 डॉलर का trade open किया है कोई आपके पास 10 डॉलर है futures wallet में आपके 10 डॉलर है लेकिन आपने जो trade open किया है वो 5 डॉलर का आपने open किया है तो जब आपका जो trade open है वो 5 डॉलर minus में जैसे ही जाएगा तो आपका trade close हो जाएगा तो आपका जो 5 डॉलर wallet में है वो आपका safe रहेगा और जो आपने trade में लिया था जो trade आपने open किया था वो वाला आपका close हो जाएगा वहां से आपका trade बंद हो जाएगा तो इससे क्या होगा आपका जो और जो पैसा है वो आपका बच जाएगा तो दोस्तों बस यही इतनी जानकारी आपको देनी थी तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ चैहिंद